बग़ैर चूल्हा चलाए बहुत ही मज़े की चाय आप लोग अब घर पे बना सकते हैं और वैसे भी इसे हम लोग Iced tea कहते हैं और आजकल ऐसे भी गर्मी का बहुत मौसम हो रहा है तो बहुत ही मज़ेदार सी रिफ़्रेशिंग सी चाय बनाते हैं। तो मैंने ले लिया आधा कप पानी, इसमें मैं डाल दूँगी एक टेबलस्पून चाय की पत्ती। इसे ये देखें अब हमने मिक्स करना है, उसके बाद इसे रख देना है तकरीबन एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में, ताकि ये जो है ना इसका अच्छा सा जो फ्लेवर है वो पानी में चले जाए चाय की पत्ती का, ठीक है। इसे हम कुक नहीं करेंगे और ये बहुत रिफ़्रेशिंग होती है, बहुत मज़े की होती है। तो कम से कम दो घंटे आपने रखना है, ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं। इसका टेस्ट जितना ज़्यादा देर रखेंगे उतना ज़्यादा मज़े का होगा। अब मैंने जो है इसे निकाल लिया है, ठीक है। इसका कलर बहुत खूबसूरत सा आ गया है, तो ये बिल्कुल रेडी है। अब मैं इसमें डाल दूँगी एक टेबल स्पून चीनी। आप में चीनी जो है वो अपने जायके के हिसाब से शामिल कर सकते हैं। और इसके बाद आपने इसमें क्या करना है, इसे अच्छे से कर लेना है मिक्स। आप इसकी जगह शहद भी शामिल कर सकते हैं। मिक्स कर दिया। अब मैं इसमें डाल दूँगी ठंडा दूध, ये भी तकरीबन हाफ़ कप जाएगा। अपने टेस्ट के हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और आप ऐसा भी कर सकते हैं कि पहले आप इसको छान लें और फिर दूध शामिल करें, लेकिन मैंने पहले ही कर लिया, अब मैं बाद में इसे छानूँगी। तो ये देखिए ये बिल्कुल रेडी है और इसका टेस्ट बहुत मज़े का होता है, रिफ़्रेशिंग बहुत ज़्यादा होती है। तो मैं इसे छान रही हूँ, ठीक है। इस तरीके से हम लोगों ने इसे छान लेना है और ये बहुत ही मज़े की तैयार होती है, गर्मियों के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है। और इसका टेस्ट ना आम चाय से बहुत डिफरेंट होता है, तो आपने इसे ज़रूर ज़रूर ट्राई करना है। मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना है कि आपको कैसी लगी है। सिंपल सी यूनिक सी रेसिपी थी, क्विक सी थी, मैं बनाती हूँ इसे, तो इसलिए मैंने कहा आप लोग सब शेयर कर दूँ। मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अभी मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।